इलेक्ट्रिकाल एक्स्पिरियेंस मी आज हम फिक्सिंग ओफ स्ट्रीट लाइट विद वाल से जुड़े वाल माउंटेन 65 वाट स्ट्रीट लाइट के बारे मी डिस्कसन करेंगे अगर आप इस चैनल को पहले बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्रेब करने के बाद बेल आइकन में अल आप्शन्स को क्लिक कर दिजिए तो चलिए अब हम वाल माउंटेन 65 वाट स्ट्रीट लाइट से जुड़े एक्स्टरनाल इलेक्ट्रिकाल वार के बारे में जानते हैं स्ट्रीट लाइट को वाल के साथ फिक्स करने के लिए जो LED लाइट का इस्तमाल किया जाता है वो एक 65 वाट सिसका LED स्ट्रीट लाइट है इस स्ट्रीट लाइट का पिछला हिस्सा को जी आई ब्राकेट के साथ फिक्स किया जाता है और बहाँ पे दो ठो नट के माध्यम से स्ट्रीट लाइट को जी आई ब्राकेट के साथ फिक्स किया जाएगा सिसका 65 वाट एलेडी स्ट्रीट लाइट को इलेक्ट्रिकाली कनेक्शन करने के लिए 3 कोर केबुल को प्रोभाइड किया गया है जहांपे फेज, निूट्राल और आर्थिंग के लिए लीड दिया गया है स्ट्रीट लाइट में LED लाइट को इस्तमाल करने से पावार कम ड्रॉप होता है और ब्राइट लाइट मिलता है इसलिए सिसका LED स्ट्रीट लाइट का इस्तमाल किया गया है फिक्सिंग अप स्ट्रीट लाइट विथ वाल से जुड़े कम्प्लीट वीडियो और प्लेलिस्ट का लिंक डेस्क्रिप्शन में दिया गया है अगर आपको इलेक्ट्रिकाल इंस्ट्रलेशन से कुछ नलेज मिला है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए इसके अलाबा RSP Township External Electrical Work से जुड़े आपका सुझाब और विचार को कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं Electrical Experience का Next Episode में Fixing of Streetlight with Wall से जुड़े Fixing of Streetlight with GI Bracket के बारे में डिस्कसन करेंगे ओके फ्रेंड्स, टाइम स्टु आइंड अप Electrical Experience Episode 5 on Wall Mountain 65W Cisca LED Streetlight तो इलेक्ट्रिकाल इंस्ट्रलेशन से जुड़े इसी तरह का वीडियो के बारे में जानने के लिए आसुतोवस Electrical Architecture चानेल को सब्सक्राइब कर दीजिए तिल द्यान सब्सक्राइब, लाइक और शेयर आसुतोवस Electrical Architecture थाइंक्यू कर दो कर दो